हेलो दोस्तों, welcome to Great Scholars Academy. मैं हूं Sunny Jain, welcome करता हूं आपका स्टैट की वीडियो में, जिसका बेसिक ऑब्जेक्टिव आपके यूनिट टेस्ट, आपके टर्म वन के अंदर आपको नंबर स्कोर करवाना है। कहीं ना कहीं मेरी कोशिश ये है कि आपके टर्म वन का सारे के सारे सब्जेक्ट्स का सिलेबस बैक टू बैक चलता रहे। मैं Economics में, बिजनेस में और कहीं ना कहीं अकाउंट्स में भी आपकी तीनों सीरीज़ को कंप्लीट कराने की कोशिश करूँगा। तो जुड़े रहिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। देखो, सबसे पहले हम चैप्टर फर्स्ट की शुरुआत करते हैं स्टैट में। तो इसका नाम ही सबसे पहले इंपॉर्टेंट है, concept of economics. Concept of economics का मतलब Economics में हम क्या-क्या चीज़ें पढ़ने वाले हैं और कहीं ना कहीं इस Economics में स्टैट्स की ज़रूरत है भी या नहीं, तो वो इस चैप्टर से हमें पता लगने वाला है। तो सबसे पहले Economics हम कहीं ना कहीं पढ़ चुके थे, लेकिन फिर भी इसके अंदर दोबारा हमें कहीं ना कहीं Economics को सीखने की ज़रूरत है। तो इसलिए मैं आपको एक बेसिक समरी ज़रूर दूंगा कि Economics में हम क्या-क्या चीज़ें पढ़ने वाले हैं। तो देखो, सबसे पहले आपके पास Economics के अंदर हमने इसको यहाँ पर जो पढ़ेंगे वो है Economics की डेफिनेशन। तो कहीं ना कहीं Economics की डेफिनेशन में ये कहता है study of mankind, study of mankind. Economics में कह रहा है कि ये आपकी स्टडी है मैनकाइंड की, एक आम आदमी अपने जीवन में किस तरीके से चीज़ों पर डिसीजन लेता है, that is called Economics. तो कहीं ना कहीं एक आम आदमी कंज्यूमर हो सकता है, एक आम आदमी प्रोड्यूसर हो सकता है। तो ये सारी डेफिनेशन आपको यहाँ पर पढ़ने को मिलेगी। तो स्टडी ऑफ मैनकाइंड का मतलब है एक प्रोड्यूसर प्रॉफिट के लिए काम करता है, तो कहीं ना कहीं प्रोड्यूसर हमेशा अपने प्रॉफिट को इंक्रीज़ करने के लिए काम करता है। कहीं ना कहीं कंज्यूमर जो है वो अपनी सेटिस्फैक्शन के लिए काम करता है। तो ये सारे बेसिक आपके थीम हैं जो कहीं ना कहीं हम Economics के अंदर पढ़ने की कोशिश करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम कहीं Economics की डेफिनेशन पढ़ने से पहले इन कंसेप्ट्स को समझ लें। तो सबसे पहले what is consumer? Consumer कौन हुआ? कंज्यूमर कहीं ना कहीं उपभोक्ता है, कहीं ना कहीं वो बंदा है जो चीज़ों को कंज्यूम करता है। तो एक consumer is one who consume goods and services. क्यों कंज्यूम कर रहा है? कहीं ना कहीं वो अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए चीज़ों को कंज्यूम करता है। अब what is consumption? Consumption क्या है? कंजप्शन कहीं ना कहीं एक प्रक्रिया है, एक प्रोसेस है। तो कहीं ना कहीं it is a process जहां पर मैं चीज़ों को खरीदता हूं। क्यों खरीदता हूं? ताकि मुझे सेटिस्फेक्शन मिल सके। For using up utility value of goods and services for a direct satisfaction of our wants. तो कहीं ना कहीं मैं अपनी इच्छाओं की पूर्ति के लिए जब कोई सामान खरीदता हूं तब वो आपका बन जाता है कंजप्शन। ओके, और जो बंदा खरीदता है वो कौन है? वो है कंज्यूमर। इसके बाद आपके पास प्रोड्यूसर आ जाता है। प्रोड्यूसर कहीं ना कहीं सामान बनाने वाला, सामान को प्रोड्यूस करने वाला, और वो प्रोड्यूस क्यों करेगा भाई, माथा पच्ची क्यों लेगा? सिंपल बात है ना, प्रॉफिट के लिए। तो a producer is one who produce goods and services for the generation of income. कहीं ना कहीं प्रॉफिट के लिए, इनकम की जनरेशन के लिए ही ये आपको सामान बनाकर दे रहा है। अब प्रोडक्शन, प्रोडक्शन फिर से प्रक्रिया है। किस चीज़ की प्रक्रिया है? कहीं ना कहीं रॉ मटेरियल को कन्वर्ट करने की प्रक्रिया है फिनिश गुड्स में, और वो भी क्यों कर रहा है? क्योंकि प्रॉफिट उसे कमाना है। ओके मेरी बात। इसके बाद आपके पास आ जाता है सेविंग और इन्वेस्टमेंट। जब मैं कहीं ना कहीं अपने पैसों में से कुछ हिस्सा बचा कर रख लेता हूं, that is called saving. तो income, part of income which is not consumed, consumed का मतलब यहाँ पर खर्च करने से है। कहीं ना कहीं इनकम का वो हिस्सा जो मैं खर्च नहीं करता, जिसे मैं कंज्यूम नहीं करता, जिसे बचा कर रख लेता हूँ, वो आपका बन जाता है सेविंग। इन्वेस्टमेंट क्या हुआ भाई? कहीं ना कहीं ये पैसा मैंने बिजनेस में लगा दिया, इन्वेस्ट कर दिया, पूंजी लगा दी, एसेट्स खरीद ली, जो मुझे फर्दर कहीं ना कहीं पैसे कमा कर दे, that is called investors, sorry investment. तो कहीं ना कहीं it is an expenditure by the producer on purchase of assets which helps to generate income. तो कहीं ना कहीं मैंने प्रोड्यूसर्स ने जो पैसा इन्वेस्ट किया एसेट के ऊपर ताकि वो फर्दर उन्हें पैसा कमा कर दे, यही है आपका इन्वेस्टमेंट। अब economic एक्टिविटी, देखो इसकी मैं टेबल आपको करवा दूंगा, लेकिन फिर भी आपको एक कोई चीज़ें समझ ना आए तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। देखिए सही, सबसे पहले हमारे पास इच्छाएं हमेशा अनलिमिटेड होती है, तो हमारे पास अनलिमिटेड क्या होती है? इच्छाएं, अनलिमिटेड वांट्स। लेकिन इसे पूरा करने के लिए हमारे पास जो रिसोर्सेज होते हैं, इसे पूरा करने के लिए जो हमारे पास रिसोर्सेज होते हैं वो कैसे होते हैं? लिमिटेड। मेरी बात ओके? यानी कि कहीं ना कहीं इच्छाएं तो अंत ही नहीं है भाई, इतनी इच्छाएं हैं, लेकिन उसके लिए पैसा, रिसोर्सेज हमारे पास जो है वो लिमिटेड है। तो अब हम क्या करें? हमारे पास क्या हुआ? चीज़ों की कमी हुई ना, Scarcity हुई ना। तो Scarcity का मतलब है चीज़ों की कमी होना, और अगर कमी है तो कहीं ना कहीं हमें क्या करना पड़ेगा? Choice करनी पड़ेगी। Choice मतलब what to bye, क्या बनाऊं, क्या खरीदूं। तो what to bye, क्या खरीदूं, what to produce, क्या बनाऊं। क्यों? अगर कंज्यूमर की हैसियत से बात करूं तो मेरे पास इनकम लिमिटेड है, इनकम लिमिटेड है तो मैं क्या खरीदूं सोच समझ के खरीदना पड़ेगा। ऐसे भी प्रोड्यूसर हूं तो मेरे पास capital लिमिटेड है, और capital लिमिटेड है तो मुझे सोचना पड़ेगा क्या बनाओ। तो ये सारी चीज़ें आपकी यहाँ पर economic एक्टिविटी में आ जाती है। देखो, it is an activity which is related to the use of scarce means. Scarce means का मतलब लिमिटेड रिसोर्सेज, आपके पास साधनों की कमी है और means are always scarce in relation to our wants. साधन हमेशा हमारी इच्छाओं के मुकाबले कम रहते हैं। Imagine yourself as the richest person on the earth. कहीं ना कहीं आप अपने आप को रिचेस्ट पर्सन समझ लें, दुनिया का नंबर वन अमीर समझ लें, तब भी आपकी सारी इच्छाएं कंप्लीट नहीं हो सकती। ओके है मेरी बात? तो देखो Economics क्या हुआ? Economics is defined as the study of mankind in the ordinary business of life. कहीं ना कहीं एक आदमी किस तरीके से रिएक्ट करता है, किस तरीके से बिहेव करता है एक आम बिजनेस लाइफ में, एक आम जिंदगी में, वो है आपका Economics. ओके, इसके बाद आपके पास Scarcity is the under current. बिल्कुल ठीक, Scarcity है, चीज़ों की कमी है, तभी तो आपको Choice करनी पड़ रही है। अगर आपको चीज़ों की कमी नहीं होती, जो चीज़ मांगते वो मिल जाती, फिर आपके पास किस चीज़ की कमी रह जाती? तो कहीं ना कहीं Economics की ज़रूरत ही ख़त्म हो जाती। तो कहीं ना कहीं चीज़ों की कमी है, चीज़ों की कमी है तभी हमें सोचना पड़ रहा है, और सोचना पड़ रहा है तभी हमारी Economics की ज़रूरत है। तो ये बात बिल्कुल ठीक है कि Scarcity is the under current, यानी कहीं ना कहीं बेस है Economics का। ओके, अब economic प्रॉब्लम क्या है? यही तो समस्या है भाई, चीज़ों की कमी है, अच्छा इच्छाएं ज़्यादा हैं, वांट्स ज़्यादा है और साधन लिमिटेड है, तो हमें कुछ चीज़ें छोड़नी पड़ती हैं और कुछ चीज़ें कंज्यूम करनी पड़ती हैं, यही तो समस्या है। तो it is a problem of choice arising on the account. क्यों होती है अराइज Choice की समस्या? क्योंकि रिसोर्सेज स्कार्स है और अल्टरनेटिव यूजेस है। ओके है मेरी बात? तो कहीं ना कहीं साधन आपके पास साधनों की कमी है और साधनों के लिमिटेड या अल्टरनेटिव यूज़ भी है। और यही अल्टरनेटिव यूज़ का मतलब क्या है? जैसे आपके घर में दूध आता है, मिल्क आता है, अब अगर मिल्क महँगा है तो आप सिर्फ चाय और मिल्क या दूध के लिए ही यूज़ करेंगे उसे, लेकिन अगर वो दूध सस्ता हो जाए, बीस रुपये किलो रह जाए, तो क्या करेंगे? तो आप उससे मक्खन, घी, पनीर, दही, सब चीज़ें, शेक, सब चीज़ें पियेंगे ना। तो यही है इसका मतलब, चीज़ें महँगी हैं, उसके अल्टरनेटिव यूज़ भी है, लेकिन आप सिचुएशन के हिसाब से सोचते हो कि किस टाइम पर आपको किस चीज़ की ज़रूरत है। तो रिसोर्सेज कहीं ना कहीं पहले से ही कम थे, उसके मल्टीपल यूजेस थे, उसने आपकी मुसीबत को और बढ़ा दिया। ओके, Three different activities. Consumption अभी अभी हमने पढ़ लिया कि कंज्यूमर किस तरीके से अपनी चीज़ों को कंज्यूम करेगा। प्रोडक्शन अभी अभी हम पीछे पढ़कर आए हैं कि रॉ मटेरियल से लेकर फिनिश गुड बनाने तक का सारा प्रोसेस इसमें आएगा। ये तीसरे वाला नया है डिस्ट्रीब्यूशन, इनकम कैसे डिस्ट्रीब्यूट हो। तो देखो कहीं ना कहीं हमारे पास होते हैं factor of production, factor of production. अगर आप Economics के स्टूडेंट हो तो कहीं ना कहीं आपको ये चीज़ बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए कि फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन होते क्या है। तो हमारे पास फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन चार ही होते हैं Economics में, लैंड, लेबर, capital और एक होता है हमारा एंटरप्रेन्योर। ओके, ये फोर्थ फैक्टर है एंटरप्रेन्योर। एंटरप्रेन्योर का मतलब होता है बिजनेसमैन। तो लैंड के ऊपर हम कहीं ना कहीं जो पैसा कमाते हैं या जो देते हैं that is rent. Labour को जो हम पैसा देते हैं that is called wages. Capital के ऊपर हम ब्याज देते हैं that is interest. और एंटरप्रेन्योर अपने यानी कि बिजनेसमैन है ये भाई, कहीं ना कहीं आपके पास बिजनेसमैन को हम क्या देते हैं, बिजनेसमैन को हम देते हैं प्रॉफिट। तो जो फैक्टर ऑफ इनकम पैसा कमाते हैं ना, उसे हम फैक्टर इनकम कहते हैं। तो इन चारों चीजों को हम क्या कहने वाले हैं, फैक्टर इनकम। ओके है मेरी बात? तो कहीं ना कहीं आपकी इनकम इन चारों फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन में किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट हो रही है, that is आपका डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम। ओके है मेरी बात? तो तीन कंपोनेंट हैं आपके इंपॉर्टेंट, कंजप्शन, प्रोडक्शन और डिस्ट्रीब्यूशन। ओके, माइक्रो और मैक्रो का डिटेल मैं आपको अपने चैप्टर में पढ़ा चुका हूं, तो इसके अंदर मैं दोबारा डिटेल नहीं दे रहा। आप मेरी microeconomics की चैप्टर वन की वीडियो देख सकते हो, आपको बहुत अच्छी डिटेल्स में आपको ये मिल जाएगा। अब हम पढ़ते हैं स्टैट। यहाँ से आपकी Statistics की शुरुआत होती है। तो स्टैट को मैं आपको पहले थोड़ा सा एक बार एग्जाम्पल दे दूं। स्टैट है क्या? जब मैं किसी भी चीज़ को क्वांटिटी या नंबर्स में डिफाइन कर देता हूं तब वो आपका बन जाता है स्टैट्स। क्या मतलब कि जब भी मैं किसी प्रॉब्लम को, समस्या को नंबर्स में डिफाइन कर देता हूं तब वो आपका बन जाता है Statistics. इसका मतलब कैसे, मेरी पॉपुलेशन थी देश की सपोज 1951 में कितनी पॉपुलेशन थी, 2001 में कितनी पॉपुलेशन थी, 2021 में कितनी पॉपुलेशन थी और 2031 में कितनी पॉपुलेशन होगी। जब मैं इन सब चीज़ों को नंबर्स में डिफाइन कर देता हूं तो कहीं ना कहीं मैं इसकी परसेंटेज इंक्रीज निकाल सकता हूं, मैं इसके ऊपर दुनिया भर की एनालिसिस कर सकता हूं और जाकर मैं कहीं ना कहीं इससे एक अच्छा आंसर और एक अंदाज़ा लगा सकता हूं कि 2031 में मेरी कितनी पॉपुलेशन होगी। तो जब मैं अपनी प्रॉब्लम्स को नंबर्स में डिफाइन करता हूँ तो उसके ऊपर दुनिया भर के टूल्स एनालाइज कर सकता हूँ, एनालिसिस कर सकता हूँ, तब वो स्टैट बन जाता है। तो देखो कहीं ना कहीं हम्म ये quantitative information. Stat is something like a store of quantitative information. Statistic means quantitative information और quantification of facts और finding. इस लाइन को अंडरलाइन कर लेना ताकि आपको माइंड में एकदम क्लियर रहे। तो स्टैट कहीं ना कहीं आपकी न्यूमेरिकल फाइंडिंग्स है, बिना नंबर के स्टैट नहीं हो सकता। एग्जाम्पल के तौर पे मैंने कहा सचिन, सचिन की जो हाइट है, सचिन की जो हाइट है वो स्मॉल है, छोटा है सचिन, ओके। तो कहीं ना कहीं ये स्टैट नहीं है क्योंकि ये क्वालिटेटिव इंफॉर्मेशन है, इसके अंदर कोई नंबर नहीं है। ये उसकी करेक्टरिस्टिक्स को बता रहा है लेकिन कोई नंबर नहीं है। अब मुझे स्टैट बनाने के लिए सचिन की हाइट को मेज़र करना पड़ेगा और कहीं ना कहीं उसे लिखना पड़ेगा। तो अब मैंने कहा सचिन की हाइट जो है 5.6 है। अब जाकर कहीं मैं इसके ऊपर कोई चीज़ या कोई स्टैटिस्टिकल टूल अप्लाई कर पाऊंगा। ओके मेरी बात। अब इसके बाद आप Statistics को दो लेवल पर पढ़ते हो, आपके पास दो डेफिनेशन है, बच्चे इसी में ही कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या हो रहा है। तो सबसे पहले आप दो लेवल पर इस डेफिनेशन को पढ़ने वाले हो, एक है प्लूरल सेंस और एक है सिंगुलर सेंस। प्लूरल सेंस देखो नाम से ही पता लग रहा है, कहीं ना कहीं एक वचन बहुवचन जैसी बातें कर रहा है। यानी प्लूरल के अंदर हम कहते थे ढेर सारे होते हैं और सिंगुलर के अंदर कहीं ना कहीं सिंगल चीज होती है। ओके, तो कहीं ना कहीं प्लूरल वाला आपको कहेगा कि हमेशा दो या दो से ज़्यादा लोगों का डाटा होना चाहिए। देखो मैं अभी आपको सिर्फ एक बेसिक जिस्ट समझा रहा हूँ, जब डेफिनेशन समझोगे तब आपको समझ में आएगा। तो देखो टू और मोर पर्सन्स का डाटा आपके पास होना चाहिए, मोर पर्सन डाटा, दो या दो से ज़्यादा लोगों का डाटा होना चाहिए। सिंगुलर के अंदर कह रहा है कि ये आपको सिर्फ मेथड बताएगा। मेथड का मतलब आप डाटा को किस तरीके से इकट्ठा करो, किस तरीके से लोगों को शो करो, सिर्फ सिंगुलर सेंस आपको ये डेफिनेशन या सिंगुलर डेफिनेशन आपको ये बताएगी। तो प्लूरल डेफिनेशन क्या बताएगी, आपको सिंगल बंदे का डाटा इकट्ठा नहीं करना, आपको कहीं ना कहीं दो या दो से अधिक बंदों का डाटा इकट्ठा करना है। देखो अब आप ये कहो कि सचिन की हाइट 5.6 है। एक सिंगल नंबर आपको कभी कोई इंफॉर्मेशन नहीं दे सकता। मैंने कहा class में एक सचिन बच्चा है, उसकी हाइट 5.6 है, इससे आपको कोई जानकारी नहीं मिल रही। लेकिन मैंने कहा कि class में एक और बच्चा है से हर्ष, class में एक और बच्चा है हर्ष और उसकी हाइट है 5.4। अब जैसे ही मेरे पास दो डाटा अवेलेबल हुए, अब मैं इन दोनों को कंपेयर कर सकता हूं, इन दोनों के ऊपर रिसर्च कर सकता हूं, कोई एनालिटिकल टूल लगा सकता हूं, जब जाकर ये स्टैट बनेगा। मेरी बात क्लियर? प्लूरल सेंस आपको बताएगी कि कम से कम आपके पास दो लोगों का, दो चीज़ों का डाटा होना चाहिए, तब जाकर ही आप एक दूसरे से कोई चीज़ कंपेयर कर पाओगे, कोई आंसर निकाल पाओगे। सिंगुलर सेंस आपको क्या बता रही है? सिंगुलर सेंस आपको बता रही है भैया मेथड कैसे इकट्ठा करना है, कैसे प्रेजेंट करना है, कैसे लोगों को वो डाटा इंटरप्रेट करना है, ये सारी चीज़ें आपको बताएगी सिंगुलर सेंस। अब पढ़े हम डेफिनेशन, अब हमारा माइंड थोड़ा सा क्लियर हो चुका है। तो कहीं ना कहीं सबसे पहले आपके पास प्लूरल सेंस की डेफिनेशन आ जाती है। ये रही आपकी प्लूरल सेंस की definition. Statistics are the numerical statement of facts and figure of inquiry placed in relation to each other. देखो कहीं ना कहीं इसने लिखा कि जब मैं डाटा को एक दूसरे के कंपैरिजन में रखूंगा जब ही वो आपका स्टैट बनेगा। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं उसने कहा कि दो या दो से ज़्यादा चीज़ें होंगी तभी आप कोई इंफॉर्मेशन निकाल सकते हो, सिंगुलर चीज़ की कोई इंफॉर्मेशन आप नहीं निकाल सकते। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें लिखी है। ओके, मेरी बात कहीं ना कहीं ये लिखता है कि आप किसी भी चीज़ की फैक्ट एंड फिगर्स में बताओ, नंबर्स में बताओ, उसे एक दूसरे के सामने रखो, एक दूसरे के रिलेशन में रखो और अपना डाटा निकालो। तो इसके मेन कैरेक्टरिस्टिक्स, मेन features क्या होंगे? सबसे पहला तो यही होगा एग्रीगेट ऑफ फैक्ट्स। एग्रीगेट का मतलब होता है टोटलिटी। टोटलिटी का मतलब कहीं ना कहीं आप चीज़ों को टोटल करके यहाँ पर शो करोगे, एक अकेला नंबर आपको कोई जानकारी नहीं दे सकता। तो पहली लाइन ही देखो क्या लिखी है, a single number does not constitute stat. एक सिंगल नंबर स्टैट नहीं बना सकता, कोई कंक्लूजन आप सिंगल नंबर से ड्रॉ नहीं कर सकते। कम से कम आपको दो डाटा चाहिए ही चाहिए किसी भी चीज़ को कंपेयर करने के लिए। It is only the aggregates of number of facts is called stats. तो अकेले नंबर को हम स्टैट नहीं कह सकते, चाहे वो न्यूमेरिकल वैल्यू ही क्यों ना हो। कहीं ना कहीं आपके पास दो या दो से ज़्यादा लोगों का डाटा होना चाहिए, तब मैं उसे कंपेयर करूंगा और वो स्टैट बनेगा। तो it can be compared और conclusion can be drawn from Them. इसके बाद आपके पास दूसरी करेक्टरिस्टिक्स आ जाती है। हमेशा ये आपके प्रॉब्लम्स को न्यूमेरिकली एक्सप्रेस करेगा। Statistics are express in the terms of number. हमेशा नंबर्स ही स्टैट होंगे, कोई भी क्वालिटेटिव इंफॉर्मेशन स्टैट नहीं होगी। सचिन की हाइट छोटी है ये स्टैट नहीं है, सचिन की हाइट 5.6 है ये स्टैट है। तो कहीं ना कहीं qualitative aspects like small, big, rich, poor are not called statistics. तो कहीं भी क्वालिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स को हम स्टैट नहीं लेते। Affected by multiplicity of causes. Affected by multiplicity of causes का मतलब आपकी कोई भी डाटा कई सारे कारणों से अफेक्ट होता है, मुझे सारे के सारे कारण का स्टडी करना पड़ेगा। अभी यहाँ पर आपको देखो एक अच्छा एग्जाम्पल दे रखा है। अब आपके देश में सपोज करो चीज़ों की कीमतें बढ़ रही है 30%, ठीक है, तो क्या एक कारण होगा? नहीं। रिडक्शन इन supply, supply भी कम हो सकती है, डिमांड भी बढ़ सकती है, पावर वगैरह नहीं थी, तनख्वाह बढ़ गई, टैक्सेस बढ़ गए, कई सारे कारण हो सकते हैं। तो आप किसी एक कारण को पकड़कर चल के आंसर ड्रॉ नहीं कर सकते। अगर आप स्टैट को स्टडी कर रहे हैं तो आपको सारे रीजंस को स्टडी करना पड़ेगा। तो लिखता है stats are not affected by single factor but are influenced by many factor. Had been affected by one factor alone, removing the factor, they would lose all the significance. अब मैं किसी एक फैक्टर को पकड़ के पूरी की पूरी स्टडी को कंडक्ट कर दूं, ये तो गलत होगा ना, तो बाकी सारे फैक्टर क्या मतलब कुछ भी काम के नहीं थे, गलत। सारे के सारे फैक्टर्स को स्टडी करना पड़ेगा। रीजनेबल एक्यूरेसी, जब भी आप डाटा को इकट्ठा कर रहे हैं तो ढंग से इकट्ठा करें, रीजनेबल एक्यूरेसी को माइंड में रखते हुए ही डाटा इकट्ठा करना है। The accuracy depend upon the purpose of investigation. मैं किस तरीके से इन्वेस्टिगेशन कर रहा हूँ, कितने लोगों की इन्वेस्टिगेशन कर रहा हूँ। भाई सपोज मैं एक स्कूल में गया, वहाँ पर 500 बच्चे थे, चलो 500 बच्चों की हाइट मेज़र करना तो इजी था, लेकिन मैं एक डिस्ट्रिक्ट में लोगों की हाइट को मेज़र करना चाहता हूँ, एक ज़िले में लोगों की हाइट को मेज़र करना चाहता हूँ, वहाँ पर 1 लाख लोग हैं, क्या मैं सबके पास जाकर डाटा इकट्ठा कर सकता हूँ? नहीं। तो कहीं ना कहीं मुझे माइंड में एक एक्यूरेसी रखनी होगी, यार चलो 20-25 बंदों में से एक बंदे की हाइट मेजर कर लूं और डाटा को अच्छे से रिकॉर्ड करूं ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना आए और मेरा आंसर भी अप्रोक्सीमेट या इक्वल टू, अ, आ जाए जो मेरी एवरेज हाइट होनी चाहिए। तो कहीं ना कहीं रीजनेबल एक्यूरेसी माइंड में रखनी चाहिए कि किस तरीके से डाटा इकट्ठा करना है और किस तरीके से मेरे आंसर जो है वो बेस्ट से बेस्ट आए। Placed in relation to each other. अब फिर वही बात, सिंगल डाटा किसी को कोई जानकारी नहीं दे सकता, मैं उससे कंपेयर नहीं कर सकता, तो कहीं ना कहीं मुझे एक दूसरे डाटा को कंपेयर करना पड़ेगा।
Pre determined purpose, pre determined purpose का मतलब क्या होगा? <clears throat> पहले से ही कोई ऑब्जेक्टिव सेट है, पहले से ही मेरा कोई ऑब्जेक्टिव सेट है, उस ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए ही मैं Statistics को स्टडी कर रहा हूं। मैं किसी स्कूल में गया, 500 बच्चे थे, मेरा ऑब्जेक्टिव था मैं इन लोगों की हाइट पता करूं, मेरा ऑब्जेक्टिव था मैं ये पता करूं इन्हें कितना न्यूट्रिशन मिल रहा है, हाइट अच्छी होगी तो कहीं ना कहीं न्यूट्रिशन वगैरह भी उनको अच्छा मिल रहा होगा, ये मेरा पर्पस था किसे। तो अगर पर्पस है तभी तो मैं गया हूँ, बिना पर्पस के हाइट मेजर करके मैं क्या करूंगा। तो कहीं ना कहीं स्टैट के लिए आपके पास एक प्री डिफाइंड पर्पस होना ज़रूरी है। उसके बाद इन्यूमरेटेड और एस्टिमेटेड, कहीं ना कहीं कई बार मैं खुद जाकर स्टडी करता हूं, वहां पहुंच जाता हूं और फिर मैं डाटा को स्टडी करता हूं। और कई बार मैं अंदाज़ा लगा लेता हूं दूर से खड़ा होकर कि भाई क्या ये बंदे कितने हैं। जैसे कोई रैली हो रही है, अब रैली में मैं जाकर एक एक बंदे को काउंट तो नहीं कर सकता रैली में कितने बंदे आए, तो मैंने दूर से खड़ा होकर देखा स्टेडियम की कैपेसिटी कितनी थी। मैंने कहा था भाई स्टेडियम में पचास हज़ार लोग आ सकते थे, सारी सीटें भरी हुई दिख रही है, खाली नहीं दिख रही, तो मैं कह रहा हूं कि चलो भाई पचास हज़ार बंदे तो आए आए हैं और बीस तीस हज़ार खड़े हैं, तो मैं कह रहा हूँ कि साठ सत्तर हज़ार बंदों ने रैली अटेंड करी है। ठीक है, अगर सीटें खाली दिख रही है तो मैं पचास हज़ार से कम ही आंसर दूंगा। तो कहीं ना कहीं मैं कई बार एस्टिमेट करता हूँ, क्योंकि कई बार मैं चीज़ों को खुद जाकर एक एक बंदे को स्टडी नहीं कर सकता। और कई बार मैं ब-, फील्ड छोटी होती है इन्वेस्टिगेशन की, तो जैसे बीस बच्चों को स्टडी करना तो मैं खुद जाकर सारे बच्चों को स्टडी कर सकता हूँ। तो इन्यूमरेटेड और एस्टिमेटेड का मतलब क्या हुआ कि कहीं ना कहीं मैं खुद जाकर स्टडी कर रहा हूँ या दूर खड़ा होकर एस्टिमेट भी कर सकता हूँ, depend upon the field of investigation. उसके बाद collected in a systematic manner, कहीं ना कहीं डाटा जो है वो सही ढंग से इकट्ठा होना चाहिए था। सही ढंग से इकट्ठा होने का मतलब क्या कि आप ये नहीं है कि होच-पोच कर दो, मिक्स कर दो डाटा को, पता ही नहीं कौन से स्कूल से आप हाइट इकट्ठी करके लाए हो, कौन से से वेट इकट्ठा करके लाए हो, कोई आंसर ऐसे नहीं निकलेगा। डाटा जब तक सिस्टमेटिक वे में इकट्ठा नहीं होगा तब तक वो इंफॉर्मेशन नहीं बन सकता, तब तक वो आपको कोई जानकारी नहीं दे सकता। क्लियर मेरी बात? इसके बाद आपके पास सिंगुलर सेंस आ जाता है। मैंने कहा था सिंगुलर सेंस कहीं ना कहीं आपको क्या बताएगा, मेथड बताएगा कि डाटा को इकट्ठा कैसे करें, स्टेजेस बताएगा। तो देखो क्या होगा इसके अंदर, इसके अंदर हम याद रखने का तरीका मान लेते हैं कोपाई, C O P A I, कोपाई। कैसे याद रखेंगे? कोपाई, सी से कलेक्शन, सी से कलेक्शन, डाटा इकट्ठा करना, ओ से ऑर्गेनाइजेशन, डाटा को अरेंज करना करेक्टरिस्टिक्स के हिसाब से, पी से प्रेजेंटेशन, पी से क्या होगा? प्रेजेंटेशन। ए से कहीं ना कहीं आपके पास एनालिसिस होगा और आई से आपके पास इंटरप्रिटेशन, लोगों को बताना। ओके, तो देखो यही सारी चीजें आपकी डेफिनेशन में लिखी पाएंगी। देखो Statistics में भी डिफाइंड एज, वही चीज लिखी हुई है। ये देखो collection, presentation, analysis and interpretation of numerical data. तो भैया न्यूमेरिकल डाटा तो आपने इकट्ठा कर लिया, लेकिन उसे कलेक्ट कैसे करना है, प्रेजेंट कैसे करना है, उसके ऊपर रिसर्च एनालिसिस कैसे करनी है और कहीं ना कहीं लोगों को बताना कैसे है, that is interpretation. तो ये आपको बताता है सिंगुलर सेंस। तो देखो आपको पांच चीजें मैंने आपको कही थी, सी ओ पी ए और ये है आपका आई, कोपाई। तो कहीं ना कहीं हम सबसे पहले बताएगा कि डाटा को इकट्ठा कैसे करना है, कलेक्शन कैसे करना है। उसके बाद ऑर्गेनाइजिंग में आपको पता लगेगा डाटा को अरेंज कैसे करना है उनकी करेक्टरिस्टिक्स के हिसाब से। सपोज मैं एक स्कूल में स्टडी करने गया हूँ, मैंने पता करना है कि कितने बंदे यहाँ गाँव से आते हैं और कितने बंदे शहर से आते हैं। तो मैं rural वालों को अलग कर दूंगा और अर्बन वालों को अलग कर दूंगा। मैंने डाटा को बांट दिया उनके करेक्टरिस्टिक्स के हिसाब से, that is organising. उसके बाद डाटा को मैं प्रेजेंट कर सकता हूं, बता सकता हूं in the form of tables, graphs, diagram, उस तरीके से मैं प्रेजेंट कर सकता हूं। उसके बाद में दुनिया भर के टूल्स हैं, एनालिसिस है, कोरिलेशन, रिग्रेशन, ऐसे आपके पास मेथड्स हैं, अप्लाई कर सकता हूं। और उसके बाद जो रिजल्ट आएगा वो लोगों को इंटरप्रेट कर सकता हूं, वो लोगों को बता सकता हूं। हो गया ओके। तो देखो कहीं ना कहीं कलेक्शन ऑफ डाटा में डाटा को इकट्ठा कैसे कर सकता हूँ, सेंसस और सैंपल मेथड है, ऑर्गेनाइजेशन में टैली बार से कर सकता हूँ, प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा में टेबल, ग्राफ, डायग्राम से कर सकता हूँ, एनालिसिस में परसेंटेज, एवरेज, कोरिलेशन, रिग्रेशन निकाल के कर सकता हूँ, और इंटरप्रिटेशन का डाटा कहीं ना कहीं मैं डिग्री ऑफ रिलेशनशिप्स को बताकर भी कर सकता हूँ। ओके मेरी बात। इसके बाद ये तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके पास है। बच्चे कह रहे थे सर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी साथ-साथ हाईलाइट कर दिया करो। इस चैप्टर में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक आपका जो है वो लिमिटेशन है। कहीं ना कहीं टीचर आपको ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा पूछता है। और नेचर ऑफ Statistics की बात करें तो फिर से वही आर्ट और साइंस की बातें करेगा कि नेचर ऑफ जो आपका स्टैट है वो आर्ट है या साइंस है। तो मैं आपको एक बेस्ट तरीका बता रहा हूँ आर्ट और साइंस याद रखने का, बिल्कुल क्लियर आ जाएगा। अब जैसे हम साइंस की बातें करते हैं, साइंस, साइंस में आपने कभी कोई मेथड अप्लाई किया हो, जैसे आपका सपोज एच टू ओ, ठीक है, तो वाटर वाला फॉर्मूला हो गया। तो आपको ये पता है कि भाई कहीं ना कहीं हाइड्रोजन के दो, ऑक्सीजन का एक मॉलिक्यूल मिलाऊंगा तब ये वाटर बनेगा। अब ये वाटर जो है, ये, ये वाला फॉर्मूला जो है वो सिर्फ इंडिया में ही ऐसा रहेगा या अमेरिका में भी ऐसा ही रहेगा या फिर आपका चाइना में ये जाकर अलग हो जाएगा? क्या ये फॉर्मूला अलग हो सकता है वाटर का? नहीं। तो कहीं ना कहीं ये यूनिवर्सल एप्लीकेबल होता है। यूनिवर्सल एप्लीकेबल का मतलब क्या है? हर जगह पर ये सेम है, यूनिवर्सल एप्लीकेबल। उसके बाद ये फॉर्मूला हमने डेवलप कैसे किया? ये फॉर्मूला हमने डेवलप किया है एक्सपेरिमेंट से। किस चीज़ से हमने डेवलप किया है? ढेर सारे एक्सपेरिमेंट से। और कहीं ना कहीं इसके बाद हमने इसे टेस्ट भी किया है, उसके बाद हर जगह पर अप्लाई करके देखा है, अलग-अलग जगह से सैंपल उठा के देखा है, ये फॉर्मूला बिल्कुल सेम रहा है। और कहीं ना कहीं हम यहाँ पर एक चीज़ और डिफाइन कर सकते हैं, कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप। अब इसका मतलब क्या है? जब मैं हाइड्रोजन के दो, ऑक्सीजन का एक मॉलिक्यूल मिलाकर वाटर बनाऊंगा तो मतलब क्या काम करूंगा और क्या रिजल्ट आएगा, क्या कॉज है, क्या इफेक्ट है, उसका क्या रिजल्ट होगा, ये मैं आसानी से प्रिडिक्ट कर सकता हूँ। तो साइंस के अंदर तीन बेसिक करेक्टरिस्टिक आपको देखने को मिलते हैं। तो जब भी वो कहीं साइंस लिखे तो हाँ, तो कहीं ना कहीं स्टैट के पास भी आपके फॉर्मूले हैं। तो as a science statistics is numerical data in a scientific manner और एज एन आर्ट। आर्ट कहीं ना कहीं कला है, कहीं ना कहीं हर बंदा अपने तरीके से चीज़ों को प्रेजेंट करने की कोशिश करेगा। तो इसका मतलब आप समझो, कहीं ना कहीं आर्ट जो है वो सब्जेक्टिव है। जैसे आपका सब्जेक्टिव पेपर होता है ना, अभी आपने सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव आप बिल्कुल क्लियर हो गए। ऑब्जेक्टिव मल्टीपल Choice क्वेश्चंस होते हैं, सब्जेक्टिव पेपर आपका होता है कि जिसके अंदर हम थ्योरी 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 लिखते हैं। तो एक बंदे की थ्योरी दूसरे की थ्योरी से अलग होती है, जबकि किताबें हम बिल्कुल एक पढ़कर जाते हैं। तो सब्जेक्टिव मतलब आर्ट, हर बंदा अपने तरीके से डाटा को इकट्ठा करेगा। तो as an art statistics related to quantitative data of real life problem, by using stat we are able to analyse and understand the real life problem much better than otherwise. Then the problem of unemployment in India is more meaningful when size of unemployment is supported by quantitative data. तो कहीं ना कहीं मैं क्वालिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स को स्टडी करने की कोशिश करता हूँ स्टैट्स की मदद से। हो गया, ओके। उसके बाद सब्जेक्ट मैटर, हम इसके अंदर क्या-क्या पढ़ते हैं। तो कहीं ना कहीं आपके पास दो तरह का डाटा हो जाता है। एक है डिस्क्रिप्टिव, जहां पर हर चीज डिटेल में पढ़ाई जाए, ओके, और कहीं ना कहीं होता है एक इन्फ्रेंशियल। इन्फ्रेंशियल का मतलब होता है जहां कहीं मैं थोड़ा सा सैंपल लेकर उस चीज को स्टडी कर लेता हूं। तो देखो कहीं ना कहीं मतलब क्या लिखता है, descriptive statistics refers to Those method which are used for collection, presentation and analysis of the data. This method is used to estimation, measurement, central tendency. Descriptive statistics is used when you emerge average height of every student in the school. So likewise, descriptive is used when you find the marks in the science or mathematics of the student in all classes are immediately related to each other. जब मैं हर चीज़ की डिटेल पढ़ने की कोशिश करता हूँ, मेरे क्ल-, अ, स्कूल के अंदर से 500 स्टूडेंट हैं, इन सब के कितने कितने मार्क्स किस किस सब्जेक्ट में आए, कितने कम हैं, कितने ज़्यादा, हर चीज़ को मैं डिटेल में पढ़ने की कोशिश करता हूँ, तब वो आपका बन जाता है डिस्क्रिप्टिव Statistics. ओके मेरी बात। और कहीं ना कहीं इन्फ्रेंशियल क्या होगा? Inferential statistics refers to all such methods by which conclusion can be drawn to the universe और population on the basis of a given sample. अभी मैं इसको थोड़ा सा और डिटेल आपको आराम से समझा दूं। जब मैं डिस्क्रिप्टिव की बात कर रहा था, जब मैं डिस्क्रिप्टिव की बात कर रहा था तो मैंने कहीं ना कहीं ये मेरा स्कूल है, इसमें 500 बच्चे पढ़ते हैं। जब मैं 500 के 500 के ऊपर रिसर्च कर दूंगा तब वो बनेगा डिस्क्रिप्टिव। अब इसको ऐसे समझते हैं, जब इसने यूनिवर्स और पॉपुलेशन वर्ड लिखा तो जो मेरी फील्ड ऑफ इन्वेस्टिगेशन होता है, यहाँ पर मैं सिर्फ 500 बच्चों को एनालाइज करने गया हूँ, तो यही मेरा फील्ड ऑफ इन्वेस्टिगेशन है, तो यही मेरे लिए क्या है, यूनिवर्स, और यही मेरे लिए पॉपुलेशन है। अब यूनिवर्स का मतलब आपको स्टैट के अंदर ब्रह्मांड नहीं समझना, पॉपुलेशन का मतलब देश की आबादी नहीं समझनी। यहाँ पर यूनिवर्स और पॉपुलेशन का मतलब एक ही है। जब मैं किसी फील्ड ऑफ इन्वेस्टिगेशन की बात करता हूँ तो मेरे लिए मेरी दुनिया सिर्फ वही है, तो मेरे लिए यूनिवर्स और पॉपुलेशन वही है। तो जब मैं अपनी यूनिवर्स को पूरा का पूरा स्टडी कर देता हूँ तब वो डिस्क्रिप्टिव बन जाता है। अब मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं है, मैंने 500 में से 50 बच्चों को स्टडी कर लिया, सैंपल ले लिया, सैंपल बेसिस पर स्टडी कर लिया, सारे बच्चों को स्टडी नहीं किया। तो यूनिवर्स में से कुछ चीज़ों के सैंपल लिए और उसके ऊपर मैंने अपनी स्टडी को कंडक्ट कर दिया, तब वो आपका बन जाता है इन्फ्रेंशियल Statistics. ओके मेरी बात। For example, if your class teacher estimate the average weight of entire class, estimate कर लिया, अंदाज़ा लगा लिया on the basis of average weight of sample student, तो 10-15 बंदों को बुलाया class में से और उनकी हाइट मेजर करी या उनका वेट मेजर करा और उसी के बेसिस पर मान लिया कि class का एवरेज वेट भी यही होगा। तो ये है आपका इन्फ्रेंशियल। और जब मैं सारे बच्चों को बुला लेता तब वो क्या होता, सोचो।
इसके बाद आपके पास आ जाती है लिमिटेशंस। लिमिटेशंस का मतलब स्टैट कहीं ना कहीं एक्यूरेट नहीं है, आपकी सारी समस्याओं को सोल्व नहीं करता, इसका मतलब कहीं ना कहीं स्टैट फेल हो जाता है। और स्टैट फेल हो जाता है तो देखें कहाँ कहाँ वो फेल होता है। सबसे पहला हमने पढ़ ही लिया था study of numerical facts only, सिर्फ नंबर को स्टडी करता है मेरे भाई। नंबर लाओगे तो स्टैट अप्लाई कर पाओगे, नंबर्स नहीं है तो स्टैट भी नहीं है। तो मैंने कहा था ना कि राम छोटा है, मोटा है, पतला है, बड़ा है, इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। राम के नंबर्स लाओगे, वेट कितना है, हाइट कितनी है, जब नंबर्स में बताओगे तभी स्टैट अप्लाई होगा। तो stat does studies only facts that are expressed in numerical terms. It does not study honesty, friendship, wisdom, health और पैट्रियोटिज्म। उसके बाद स्टडी ऑफ एग्रीगेट्स ओनली, सिर्फ टोटल्स को स्टडी करता है। कम से कम दो नंबर होंगे तभी स्टडी करेगा, सिंगल नंबर को स्टडी नहीं करेगा। मैंने कहा राम की हाइट 5.6 इंचीज है, कोई मतलब नहीं है, बड़ी है छोटी है, इससे कोई मतलब नहीं। तो Statistics कहीं ना कहीं एग्रीगेट्स को स्टडी करता है। It does not study any fact relating to a particular unit. तो किसी एक पर्टिकुलर चीज़ के बारे में मैं कुछ पता करना चाहूँ तो आपको कोई जानकारी नहीं मिलेगी। होमोजीनियटी ऑफ डाटा का मतलब है डाटा एक जैसा होना चाहिए। मतलब अगर मैं किसी की हाइट लिख रहा हूं, मैंने कहा राम की हाइट 5.6 है और उसके बाद श्याम जो अपना भाई है उसका वेट जो है वो 56 केजी है, तो उसकी हाइट और उसका वेट दोनों अलग-अलग डाटा हो गया, स्टैट काम नहीं करेगा। स्टैट काम तभी करेगा या तो दोनों की हाइट लो भाई या दोनों का वेट लो। अगर दोनों चीजें अलग-अलग लोगे तो स्टैट काम नहीं करेगा। क्लियर मेरी बात? Results are true only on averages. Most statistical findings are true on averages. This express only broad tendency. कहीं ना कहीं ये आपको एवरेजेस पर अप्रोक्सीमेटली आंसर देती है। कितना ही डाटा एक्यूरेट इकट्ठा कर लो लेकिन फिर भी आपका आंसर 100% एक्यूरेट नहीं आ सकता। That means under all condition, मैंने कहा कि पर कैपिटा इनकम देश में पर पर्सन इनकम पचास हजार रुपये है, लेकिन ये एक्यूरेट नहीं है, ये सिर्फ अंदाजा है। कुछ लोगों की इनकम दस हज़ार रुपये की होगी और कुछ लोगों की इनकम दस लाख भी होगी, लेकिन ये सिर्फ एक अप्रोक्सीमेट अंदाज़ा है, एवरेज है और कुछ नहीं है। Without reference result may be prove wrong. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कैसे है समझो। कहीं मैंने स्टडी करी, सपोज मैंने हरियाणा में स्कूलों में जाकर स्टडी करी कि भाई लोगों की, बच्चों की एवरेज हाइट कितनी है। हरियाणा के अंदर लोगों की एवरेज हाइट ज़्यादा होगी क्योंकि वो पौष्टिक तत्व ज़्यादा खाते हैं, कहीं ना कहीं हरियाणा की हवा है, हरियाणा पंजाब में लोगों की हाइट ज़्यादा होती है। लेकिन सेम ये कहीं मैं दिल्ली चला गया या सपोज बिहार गुजरात कहीं चला गया, यहाँ पर थोड़ी सी लोगों की हाइट छोटी होती है। तो कहीं ना कहीं मैं अगर उस स्कूल में जाकर स्टडी करूं कि भाई यहाँ पर लोगों की एवरेज हाइट कितनी है, अगर मैंने मेंशन करना भूल गया कि ये जो हाइट मैंने हरियाणा में स्टडी करी थी और मैं स्कूल पहुंच गया गुजरात के स्टडी करने, तो मेरा डाटा तो मिसमैच हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं मुझे रेफरेंस देनी पड़ती है किस कंडीशन में, किस जगह पर कितने बच्चों का डाटा आपने स्टडी किया। जब तक आप ये रेफरेंस नहीं दोगे तब तक आपका डाटा एक्यूरेट नहीं माना जाएगा। In order to understand the conclusion precisely it is necessary कि भाई किस सरकमस्टांस में, किस कंडीशन में आपने स्टडी करी है, ये आपको मेंशन करना पड़ेगा। अगर आपने ये मेंशन नहीं किया तो आपका डाटा इररेलेवेंट है, जिसका कोई बेस नहीं है। ओके, मेरी बात। Can be used only by experts. भाई ये वो हथियार है जो एक्सपर्ट यूज कर सकते हैं, आम आदमी कॉमन पीपल स्टैट की फॉर्मूले को याद नहीं रख सकता, फॉर्मूले अप्लाई नहीं कर सकता। तो कहीं ना कहीं आपको स्टैट को अप्लाई करने के लिए एक्सपर्ट की ज़रूरत पड़ती है। तो ये कॉमन मैन के लिए ये टूल नहीं है। कॉमन मैन इसे समझ सकता है, बना बनाए देखे तो कहीं उसे थोड़ा बहुत समझ सकता है, लेकिन प्रिपेयर नहीं कर सकता। प्रोन टू मिसयूज, हर बंदा अपने तरीके से इसे दिखाने की कोशिश करता है। ये पॉलिटिकल पार्टीज आपको डाटा प्रोवाइड करती है, स्टैट को कहीं ना कहीं अपने तरीके से मॉडिफाई करके प्रोवाइड करने की कोशिश करती हैं। तो statistics is like a clay, ये एक तरह की क्ले है जिससे आप चाहो तो भगवान की मूर्ति बना सकते हो और चाहो तो शैतान बना सकते हो। आप चाहो तो डाटा फेवर में दिखा सकते हो, आप डाटा चाहो तो अगेंस्ट में दिखा सकते हो। तो ये है इसके मिसयूज। तो कहीं ना कहीं ये है इसकी लिमिटेशन। अगर हम स्टैट की बात करें तो भाई क्या-क्या फ़ायदे हैं, हम ये तो है नहीं ना कि अब हम इस सब्जेक्ट को पढ़ रहे हैं इसका कोई फ़ायदा ही नहीं है, तो इसके फ़ायदे बहुत सारे हैं। कहीं ना कहीं आपकी प्रॉब्लम्स को ये क्वांटिटेटिव नंबर्स में समझा देता है। भाई महंगाई बढ़ रही है, मैंने कहा दो परसेंट बढ़ रही है, पाँच परसेंट बढ़ रही है, तो आपकी प्रॉब्लम्स को ये नंबर में बताता है। नंबर में बताता है तो चीज़ों को समझना बहुत आसान हो जाता है। मेरा प्राइस दस परसेंट कम हुआ, मेरा प्राइस दस परसेंट कम हुआ, मेरी सेल जो है वो पचास परसेंट बढ़ गई, तो कहीं ना कहीं आप इजीली डाटा को स्टडी कर सकते हो। ये है इंपॉर्टेंट। क्लियर? inter सेक्टोरल और inter टेम्पोरल कंपैरिजन भी आप इससे कर सकते हो। सेक्टोरल का मतलब है जब आप दो सेक्टर्स के बीच में स्टडी कर रहे हो, जैसे प्राइमरी सेक्टर सेकेंडरी सेक्टर के बीच में कितना कंट्रीब्यूशन हमारे देश में हो रहा है। सपोज आपकी जो, अ, एफएमसीजी सेक्टर है, खाने पीने का सेक्टर है और मेडिसिन सेक्टर है, वो कितना ग्रो कर रहा है, तो आप दो सेक्टर्स के बीच में भी कंपेयर कर सकते हो। और टेम्पोरल टी से टेम्पोरल और टी से टाइम। और आप कहीं ना कहीं टाइम के बीच में भी कंपेयर कर सकते हो। 2018 में कितनी सेल थी, 2019 में कितनी सेल थी, 2020 में कितनी सेल थी, 2022 में कितनी है और 2023 में कितनी होगी, ये सारी चीज़ें आप स्टडी कर सकते हो। तो कहीं ना कहीं they would further complement intersectoral and intertemporal comparison. Intersectoral comparison we means comparison, we means comparison among different sectors. और कहीं ना कहीं inter टेम्पोरल वाला क्या होगा, जहां पर आप दो चीजों को कंपेयर करते हो, inter temporal comparison means change in the magnitude problem over time. तो समस्या में कितना चेंज आया टाइम के साथ साथ, ये है आपका inter temporal. Working out cause and effect relationship, price को 10% कम करने से डिमांड पर कितना फर्क पड़ा, 50%। ये रिलेशनशिप कहां से आई, स्टैट ने डेवलप करी। तो कहीं ना कहीं क्या काम करोगे और क्या रिजल्ट आएगा उसका अंदाजा भी आप इजीली लगा सकते हो। Construction of economic theories and economic models, कहीं ना कहीं आप इस डाटा के बेस के ऊपर ही आप अपनी थ्योरीज और मॉडल्स को डेवलप कर सकते हो। कितना टैक्स लगना चाहिए, कितना प्राइस कम करना चाहिए, उससे मेरी कितनी सेल बढ़ जाएगी, ये सारी चीज़ें आपके पास यहाँ पर मिल जाएगी। The well known inverse relationship is price and demand, more is priced when price falls, more is purchased when price fall. तो ये आपको रिलेशनशिप पता लग गई तो आप कहीं ना कहीं इसके साथ अलग-अलग एक्सपेरिमेंट कर सकते हो और इसी के हिसाब से आप अपनी थ्योरीज बना सकते हो। economic फोरकास्टिंग कहीं ना कहीं फ्यूचर को भी फोरकास्ट करने में, अंदाज़ा लगाने में मदद करता है। मैंने आपको कहा ना, पिछले साल का डाटा उठाएंगे, 19, 2020, 2021 का डाटा, क्या 2022 का डाटा उठाएंगे और सेल को प्रिडिक्ट करेंगे अगले साल की, जैसे 2023 की। तो ये चीज़ें भी हम यहाँ पर कर सकते हैं। उसके बाद गवर्नमेंट को भी हेल्प करता है पॉलिसीज़ बनाने में, आपको बताता है कितनी परसेंट इन्फ्लेशन है। मैंने कहा भाई 5% इन्फ्लेशन है, महंगाई है, लोग ज़्यादा डिमांड कर रहे हैं, तो गवर्नमेंट टैक्सेस कितने बढ़ाए, सब्सिडीज़ कितनी कम करे, ये सब चीज़ें भी आपको यहाँ पर पता लग जाएगी। तो गवर्नमेंट को टैक्स इंक्रीज़ करना चाहिए, डिक्रीज़ करना चाहिए, ये सारी चीज़ें भी आपको हेल्प करता है। तो कहीं ना कहीं आपको पॉलिसीज़ बनाने में भी हेल्प करता है। economy को बैलेंस लाने में भी हेल्प करता है। बैलेंस लाने का मतलब क्या है कि कहीं ना कहीं आपकी economy को स्टेबल रखने में मदद करता है। सपोज महंगाई आ गई, इन्फ्लेशन आ गई, आपकी economy महंगाई की तरफ जा रही है, तो टैक्सेस लगाकर कम करेगा और स्टेबल लेवल पर लाने की कोशिश करेगा। ऐसे ही आपकी economy में मंदी आ गई, डिफ्लेशन आ गया, तो डिफ्लेशन आ गया तो सब्सिडीज देगा आपको ताकि आपको ऊपर लेवल पर लेकर जा सके और कहीं ना कहीं चीज़ों को स्टेबल करने की कोशिश करेगा। क्लियर है मेरी बात?
Statistical methods are no substitute for common sense. यहाँ पर कॉमन सेंस की कोई वैल्यू नहीं है, क्योंकि भाई स्टैटिस्टिक्स सिर्फ नंबर को पढ़ता है, स्टडीज़ को पढ़ता है, लेकिन कॉमन सेंस के बारे में यहाँ पर कोई डाटा इकट्ठा नहीं होता, यानी कि यहाँ पर क्वालिटेटिव करैक्टरिस्टिक्स की कोई वैल्यू नहीं होती। उसके बाद डिस्ट्रस्ट, ये आपका एक छोटा सा क्वेश्चन बनता है कि भाई लोग इसके ऊपर भरोसा क्यों नहीं करते। तो लोगों को लगता है कहीं ना कहीं ये रेनबो ऑफ लाइज है, यहाँ पर सिर्फ झूठ ही होता है, यहाँ पर सिर्फ अंधकार ही है, लोग जो स्टैट्स के चक्कर में अड़ गए समझ लो गए। स्टैटिस्टिक्स हमेशा कहीं ना कहीं फॉल्स होता है, ये कुछ भी चीज़ों को प्रूव कर सकता है, बिना सर पैर की चीज़ों को प्रूव कर देता है। कई बार कहते हैं ये कुछ प्रूव ही नहीं कर सकता, तो कुछ ऐसी धारणाएं हैं स्टैट के बारे में। स्टैटिस्टिक्स वो क्ले है जिससे गॉड और डेविल दोनों बनाया जा सकता है। तो कहीं ना कहीं ये है आपका चैप्टर फर्स्ट। ओके, तो देखो आपको पूरा का पूरा चैप्टर फर्स्ट हो चुका है और आपके पास एक आखिरी टॉपिक और है, हाउ टू रिमूव डिस्ट्रस्ट। कहीं ना कहीं कंसिडरेशन ऑफ स्टैटिस्टिक्स लिमिटेशन, मुझे हमेशा लिमिटेशंस का ध्यान रखना चाहिए, स्टैटिस्टिक्स क्या चीज़ कर सकता है और क्या चीज़ नहीं कर सकता। यहाँ पर कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए। बायस का मतलब है भेदभाव। जब भी आप डाटा इकट्ठा कर रहे हो तो आपको कोई पार्शियलिटी नहीं करनी, और हमेशा यहाँ पर आपके एक्सपर्ट्स होने चाहिए जो उस डाटा को यूज़ करें। क्लियर है? यहाँ हमारा चैप्टर फर्स्ट कंप्लीट हो चुका है। अगर कोई डाउट हो तो आप हमें शेयर कर सकते हो। Thank you.